नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल engineering Guruji में। आज हम लोग एक बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट पे बात करेंगे centrifugal pump के ऊपर। तो वीडियो बहुत नॉलेजेबल होने वाला है। अगर चैनल में नए हैं तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। और कुछ mechanical रिलेटेड टूल्स वगैरह आप लोगों को ख़रीदना है तो डिस्क्रिप्शन को चेक कर सकते हैं। तो चलिए करते हैं अभी वीडियो को शुरू। तो आज हम लोग जानेंगे इस जो पाइप जो लगा हुआ है, ये पाइप ये पाइप किस काम पे आता है, centrifugal pump में ये पाइप किस लिए लगे रहता है और इस पाइप को क्या बोला जाता है। दोनों साइड में लगा हुआ देखिए, तो ये जो दोनों साइड में पाइप लगा हुआ है ये ग्लैंड के लिए यूज किया जाता है और इसको ग्लैंड कूलिंग ट्यूब बोला जाता है। इसको आप लोगों को नोट कर लेना है, इस पाइप को ग्लैंड कूलिंग ट्यूब बोला जाता है। और ये किस लिए लगाया जाता है, हमारे इस जगह में ग्लैंड पैकिंग लगे रहता है, ये ग्लैंड पुशर है, इसी पोजीशन में ग्लैंड पैकिंग लगे रहते हैं, ठीक है, तीन चार ग्लैंड पैकिंग लगे रहते हैं और एक बीच में लेटरन रिंग लगे रहता है। इस जगह में एक लेटरन रिंग लगे रहता है, जो कि फोटो आप लोगों को दिख रहा होगा। उस लेटरन रिंग पे ये जो कूलिंग वाटर का ट्यूब देख रहे हैं, यहाँ से रेगुलर वाटर जाके उस लेटरन रिंग पे गिरते रहता है, इसी लेटरन रिंग के ऊपर में, जिसका वजह से क्या होता है, जो ग्लैंड आपने डाले पंप के अंदर, जो ग्लैंड आपने डाल के रखा है, उस ग्लैंड को वो रेगुलर ठंडा करते रहता है, जिसका वजह से क्या फ़ायदा होता है पंप में, ये भी जान लीजिए। इस पाइप के वजह से, इसी पाइप के वजह से, छोटा सा चीज़ है आप लोगों को दिख रहा होगा, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये क्या करता है, ग्लैंड को जलने नहीं देता, स्लीव बहुत जल्दी डैमेज हो जाएगा अगर ये ट्यूब अगर नहीं रहेगा तो उसका जो स्लीव है वो स्लीव बहुत जल्दी डैमेज हो जाएगा। सेम दोनों तरफ ही ग्लैंड रहता है, ड्राइव और नॉन ड्राइव में भी, और यहाँ पे भी एक लेटरन रिंग रहता है। तो हमेशा ध्यान रखना है, जो ट्यूब का जो होल रहेगा उसी के ऊपर ही आपको लेटरन रिंग को सेट करना है। कभी भी स्टेफन बॉक्स का अंदर जब आप सेट करोगे तो इस ट्यूब से जो पानी जा रहा है और जहाँ पे उसका छेदा है उसी जगह आप लोगों को लेटरन रिंग को सेट करना है, अलग जगह नहीं, ठीक है। ग्लैंड का दो, दो ग्लैंड पहले डाला जाता है, उसका मेथड है, और भी इसके बाद बीच में लेटरन रिंग, उसके बाद और दो ग्लैंड रोप लगाए जाते हैं, जिसका प्रोसेस है, मैं इसका नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा, ग्लैंड पैकिंग किस तरह से यूज किया जाता है। तो आपको इस ट्यूब के बारे में आज जानना है। ये ट्यूब बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको खोल के इस पॉइंट से और आपको रेगुलर क्लीन करना है, इसको भी आपको जान के रखना है। ड्राइव और नॉन ड्राइव को हर एक महीने मंथली आपको एक बार ये दोनों ट्यूब को खोलना है और ब्लॉकेज चेक करना है, कहीं ब्लॉक तो नहीं है। अगर ये ब्लॉक है तो स्लीव आपका बहुत जल्दी डैमेज हो जाएगा, ग्लैंड पैकिंग बहुत जल्दी डैमेज हो जाएगा, लेटरन रिंग बहुत जल्दी डैमेज हो जाएगा।
ग्लैंड पुशर हीट हो जाएगा, ये स्लीव जो देख रहे हैं ये कट जाएगा पूरा, ठीक है। आप लोगों को फोटो दिख रहा होगा स्लीव का, वो स्लीव भी कट जाएगा बस ये छोटा सा इक्विपमेंट के वजह से। अगर ये पाइपलाइन ब्लॉक हो गया ये ट्यूब, तो इसको आपको हर एक बार मंथली जब आप इसका मेंटेनेंस करो तो आपको ग्लैंड को बचाने के लिए इस ट्यूब को क्लीन करना है और हमेशा लेटरन रिंग के ऊपर उसका पानी गिरे इसको ध्यान रखना है, ठीक है, जिससे आपका स्लीव बहुत लंबा लाइफ तक चलेगा स्लीव का, नहीं तो बहुत जल्दी डैमेज हो जाएगा, दो टुकड़ा हो जाएगा बीच से वो हीट होके, रनिंग से दो टुकड़ा तक हो जाता है स्लीव, दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है। और देखिए यहाँ पे वाटर रेगुलर गिरते रहता है, इसको सेट करना पड़ता है कि रेगुलर ड्रॉप ड्रॉप वहाँ से ग्लैंड पुशर का वहाँ से ये ग्लैंड कूलिंग ट्यूब से जो पानी जा रहा है वो रेगुलर गिरते रहे। हर एक centrifugal pump में आप लोगों को इस तरह का दो ट्यूब दिख जाएगा आप लोगों को, और जिसमें नहीं रहता है उसमें इंटरनल आता है, इंटरनल केसिंग के अंदर से एक पॉइंट दिया रहता है ग्लैंड में पानी जाने के लिए, नहीं तो क्या होगा ग्लैंड ड्रॉप बहुत ज़्यादा हीट हो जाएगा। इस चीज़ को आप लोगों को ध्यान देना है और हमेशा रेगुलर आप लोगों को इस ग्लैंड कूलिंग ट्यूब को क्लीन करते रहना है। दोनों साइड में रहता है, ड्राइव और नॉन ड्राइव साइड। और इसका बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैंने अभी बताया, इसका वजह से स्लीव डैमेज हो जाएगा, ग्लैंड पैकिंग डैमेज हो जाएगा, ग्लैंड पुशर हीट हो जाएगा, लेटरन रिंग तक डैमेज हो जाएगा छोटे से गलती का वजह से। तो हमेशा आप लोगों को हर एक महीने मेंटेनेंस जब करें पंप का तो इस ट्यूब को रेगुलर क्लीन करें। तो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों। अगर इस वीडियो से आप लोगों को कुछ भी अच्छा नॉलेज मिला है तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। और मेरे दूसरे चैनल को भी सपोर्ट कीजिएगा, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। ठीक है दोस्तों, बाय बाय।